हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, गलत युग्म चुनना है। डोडीताल उत्तरकाशी है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन आप देख लीजिए, अटेम्प्ट करते हुए चलिए, आप अपने मार्क्स काउंट करते हुए चलिएगा। देवरिया ताल जो है ये आपका टिहरी गढ़वाल में नहीं है, ये आपका रुद्रप्रयाग में है, ये आपको ध्यान रखना है। तो गलत आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो गया। आगे बढ़ते हैं। खतलिंग ग्लेशियर कहाँ स्थित है? खतलिंग ग्लेशियर जो है ये आपका टिहरी गढ़वाल में है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है, टिहरी गढ़वाल में खतलिंग ग्लेशियर। Uttarakhand में सबसे लंबा हिमनद है, सबसे लंबा हिमनद बताना है Uttarakhand का सबसे लंबा हिमनद। ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पर, सही उत्तर है आपका गंगोत्री हिमनद जो है वो सबसे लंबा हिमनद है। गोविंद घाट किन नदियों के संगम पर स्थित है? आप ऑप्शन देखते हुए अटेम्प्ट करते हुए चलिए। सही उत्तर आपका इसका अलकनंदा और लक्ष्मण गंगा है, option number C correct answer हो जाएगा। अगला देखिए, भागीरथी नदी को अन्य नदी से किस स्थान पर संगम होने के कारण गंगा नाम से जाना जाता है? तो शुरू में जब गोमुख से निकलती है तो भागीरथी कहा जाता है, और देवप्रयाग में जाकर जब आ, मिलती है अलकनंदा से तो वहाँ पर आ, क्या कहा जाता है? गंगा कहा जाता है। तो अलकनंदा और भागीरथी का संगम जो है वो देवप्रयाग में होता है। आगे बढ़ते हैं। भागीरथी नदी निकलती है, भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है? ऑप्शन देख सकते हैं, गोमुख, गंगोत्री, तपोवन या विष्णु प्रयाग। अब आपको ये ध्यान रखना है कि अगर ऑप्शन में केवल गंगोत्री है तो गंगोत्री करना है आंसर, और अगर गोमुख भी है तो आपको आंसर हमेशा क्या करना है, गोमुख करना है। Option number A correct answer हो जाएगा। निम्न में से कौन सी नदी का स्रोत हिमनदों से नहीं है? इनमें से बताना है कि कौन सी नदी का स्रोत जो है हिमनदों से नहीं है, तो कोसी नदी का स्रोत हिमनदों से नहीं है, ऑप्शन नंबर सी। मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी से संबंधित है? मंदाकिनी नदी जो है किस जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी से संबंधित है, ये हमें बताना है। सही उत्तर आपका इसका है कि अलकनंदा और मंदाकिनी, आपको पता होगा अलकनंदा प्लस मंदाकिनी तो रुद्रप्रयाग में जाकर मिलती हैं, तो अलकनंदा की एक तरह से सहायक नदी हो गई मंदाकिनी। आगे बढ़ते हैं। उस नदी का नाम बताइए जो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है। तो केदारनाथ के पास से उद्गम किसका होता है, सीधी सी बात ये पूछी गई है। सही उत्तर आपको पता है मंदाकिनी जो है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। Uttarakhand का सबसे बड़ा हिमनद है, तो सबसे बड़ा हिमनद हम डिस्कस कर चुके हैं गंगोत्री। आगे देखते हैं। सूची एक में दी गई झीलों का सुमेलन सूची सेकंड में दिए गए स्थानों से कीजिए और नीचे दिए गए कोट से सही उत्तर बताइए। तो देखिए सात ताल दिया है, सात ताल आपका नैनीताल में हो गया, थर्ड हो गया इसका। द्रोण सागर आपका उधम सिंह नगर काशीपुर में है, डोडी ताल आपका उत्तरकाशी में हो गया और बिरही ताल आपका चमोली में हो गया। तो यानी क्या हो गया, थ्री, अगर हम देखें थ्री वन और two four, three one two four. अब हम ऑप्शन देखते हैं यहाँ पर three one two four option number B में है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। रुद्रप्रयाग किस सहायक नदी का संगम अलकनंदा से होता है? रुद्रप्रयाग में कौन सी सहायक नदी का संगम अलकनंदा से होता है? तो अभी मैंने बोला कि रुद्रप्रयाग में जो है अलकनंदा प्लस मंदाकिनी, तो सही उत्तर हो जाएगा आपका Mandakini, option number D correct answer हो जाएगा।
खतलिंग हिमनद किसका उद्गम स्थान है? तो खतलिंग हिमनद अभी हमने ये भी डिस्कस किया था, खतलिंग हिमनद जो है आपका भिलंगना नदी का उद्गम स्थान है। Option number B correct answer हो जाएगा। और कहाँ स्थित है? हाँ, हमने डिस्कस किया था कि खतलिंग हिमनद कहाँ है, तो खतलिंग हिमनद टिहरी जिले में है और किस नदी का? भिलंगना नदी का उद्गम होता है। निम्नलिखित झीलों में से कौन सी झील रहस्यमयी झील के नाम से जानी जाती है? तो रहस्यमयी झील से नाम से जानी जाती है रूपकुंड, जो कि आपका चमोली में है रूपकुंड। और बाकी झीलें आपको पता ही है, नैनीताल नैनीताल में हो गया, सात ताल भी आपका नैनीताल में हो गया। भिलंगना नदी का उद्गम स्थल है, तो भिलंगना नदी का उद्गम स्थल बताना है। अभी हमने डिस्कस किया था कि खतलिंग हिमनद जो है आपका टिहरी गढ़वाल में, और ये किसका? भिलंगना नदी का उद्गम स्थल है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, टाइगर फॉल स्थित है। टाइगर फॉल बताना है कहाँ स्थित है। ऑप्शन देख सकते हैं, सही उत्तर आपका चक्राता क्षेत्र है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी एक अलकनंदा की सहायक नदी नहीं है? यहाँ पर बताना है कि कौन सी अलकनंदा की सहायक नदी नहीं है। तो सही उत्तर आपका है पिंडर भी अलकनंदा, मंदाकिनी, नंदाकिनी, ये सब जो है अलकनंदा की सहायक नदियां हैं। भिलंगना अलकनंदा की सहायक नदी नहीं है। आसन बैराज बिहार का संबंध है। आ-, आपके लिए क्वेश्चन ये है कि ये बताइए आसन बैराज जो, अ, बिहार है ये कहाँ पर स्थित है, और इसका संबंध जो है आसन बैराज एक बर्ड सेंचुरी है, तो यानी, अ, चिड़िया से संबंधित है। बालगंगा सहायक नदी है, बताना है बालगंगा किसकी सहायक नदी है। तो ऑप्शन आप देख सकते हैं, सही उत्तर आपका भिलंगना है। भिलंगना की सहायक नदी कौन सी है? बालगंगा है। राष्ट्रीय अभ्यारण्य हेतु ऑनलाइन प्रवेश परमिट जारी करने के लिए सिंगल विंडो सिस्टम पथिक शुरू किया गया। तो पथिक शुरू किया गया था गंगोत्री नेशनल पार्क द्वारा। तो गंगोत्री नेशनल पार्क इसका सही आंसर है। दो ऑप्शन जो है नीचे रह गए हैं, तो सही उत्तर आपका है option number C, Gangotri national park द्वारा सिंगल विंडो सिस्टम पथिक शुरू किया गया था। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बन सकता है। निम्न में से यमुना नदी पर कौन सा बांध निर्मित है? यहाँ पर बताना है कि इनमें से कौन सा बांध जो है वो यमुना नदी पर निर्मित है। तो सही उत्तर इसका है सूरीधार जो बांध है इनमें से ये यमुना नदी पर निर्मित है। आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड उच्च न्यायालय नैनीताल ने निम्न में से किस ग्लेशियर को जीवित प्राणी का दर्जा दिया है? तो जीवित प्राणी का दर्जा दिया है गंगोत्री ग्लेशियर को, क्योंकि गंगा नदी यहाँ से उद्गमित होती है, गंगा नदी को भी जीवित नदी का दर्जा दिया गया है, तो गंगोत्री ग्लेशियर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, भेंकताल एवं ब्रह्मताल दर्शनीय स्थल स्थित हैं। तो भेंकताल और ब्रह्मताल बताना है ये दर्शनीय स्थल कहाँ पर स्थित है। तो भेंकल ताल है ये, भेंकल ताल या भेंकताल भी लिखा रहता है कहीं बुक्स में। तो भेंकल ताल और ब्रह्मताल ये जो आपके ये चमोली जिले में है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, वासुकी ताल स्थित है। अब बताना है वासुकी ताल कहाँ पर स्थित है। तो वासुकी ताल आपका केदारनाथ के निकट स्थित है। और अगर जिला पूछ ले कि वासुकी ताल किस जिले में है तो आपका रुद्रप्रयाग में है, तो ये आपको ध्यान रखना है।
आगे देखिए, अलकनंदा एवं धौली गंगा का संगम स्थल है। अलकनंदा और धौली गंगा का संगम स्थल बताना है इनमें से। तो अलकनंदा और धौली गंगा का संगम स्थल है Vishnu Prayag, option number B correct answer हो जाएगा। रुद्रप्रयाग इनमें से हो जाएगा अलकनंदा और मंदाकिनी का, रुद्रप्रयाग हो गया, नंदप्रयाग हो गया, अलकनंदा प्लस नंदाकिनी हो गया, और कर्णप्रयाग हो गया अलकनंदा प्लस पिंडर। तो ये आपको ध्यान रखने हैं। आगे देखिए, उत्तराखंड के सतोपंथ हिमनद में कौन सी नदी निकलती है? तो सतोपंथ हिमनद से बताना है कि कौन सी नदी निकलती है। सतोपंथ हिमनद से नदी निकलती है आपका अलकनंदा नदी, option number C correct answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? अब यहाँ पर बताना है, कफनी ग्लेशियर आपका बागेश्वर में है, सही बात है। रालम ग्लेशियर पिथौरागढ़ में है, नामिक ग्लेशियर भी आपका पिथौरागढ़ में है, तो नामिक ग्लेशियर कहाँ हो गया? ये भी पिथौरागढ़ में है। रालम, पॉन्टिंग, नामिक ये सब पिथौरागढ़ में है। और खतलिंग ग्लेशियर आपका टिहरी गढ़वाल है, ये भी सही है। तो सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यह युग्म गलत है। आगे देखिए, उत्तराखंड में रिवर राफ्टिंग के लिए प्रसिद्ध नदी कौन सी है? तो रिवर राफ्टिंग के लिए गंगा नदी प्रसिद्ध है, option number A correct answer है। भिलंगना नदी का उद्गम स्रोत है, तो भिलंगना नदी का उद्गम स्रोत कितनी बार क्वेश्चन आ चुका है अब तक, तो आपको रट गया होगा। तो भिलकना भिलक भिलंगना नदी का जो उद्गम स्रोत है वो खतलिंग ग्लेशियर है, ऑप्शन नंबर डी। किस ताल को गांधी सरोवर कहा जाता है? तो गांधी सरोवर जो है वो आपका चौराबाड़ी ताल और महात्मा गांधी जी की अस्थियाँ यहाँ पर विसर्जित की गई थी, तो चौराबाड़ी ताल, इसीलिए इसको गांधी सरोवर भी कहा जाता है। आगे देखिए, अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदियों के संगम पर स्थित है। तो अलकनंदा और मंदाकिनी नदियों के संगम पर अभी बताया था रुद्रप्रयाग स्थित है, option number A correct answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, गौरी गंगा और सॉरी गोरी गंगा होगा ये, गोरी गंगा और काली नदी से मिलती है। गोरी गंगा काली नदी से कहाँ पर मिलती है? तो ये जौलजीबी में मिलती है, और जौलजीबी आपका ये भी आपका कहाँ पे है? पिथौरागढ़ में है, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, पिंडर नदी का उद्गम होता है, तो पिंडर नदी का उद्गम बताना है, आसान सा प्रश्न है। पिंडर नदी पिंडारी ग्लेशियर से निकलती है। डोडी ताल स्थित है, डोडी ताल आपका उत्तरकाशी में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है, तो सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना टिहरी जल विद्युत परियोजना है, option number D correct answer हो जाएगा। समानांतर फसल का एक उदाहरण है, इनमें से समानांतर फसल का एक उदाहरण बताना है। सही उत्तर आपका है गेहूं प्लस सरसों जो है ये समानांतर फसल का उदाहरण हो गया। राज्य में ग्राम्य योजना का संचालन किस संस्था द्वारा किया जा रहा है? ग्राम्य योजना बताना है, तो ग्राम्य योजना का संचालन जो है ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा किया जा रहा है, option number A correct answer है। उत्तराखंड में उगाया जाने वाला मंडवा या कोदा का निर्यात अधिकांशतः किस देश को किया जा रहा है? तो मंडवा कोदा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे क्वेश्चन इस बार पक्का बनना है, क्योंकि उत्तराखंड गवर्नमेंट ने इस बार मिलेट मिशन स्कीम शुरू करी है। एक तो मिलेट मिशन स्कीम और दूसरा ये जो 2023 ईयर है इसको मिलेट ईयर मनाया जा रहा है पूरे वर्ल्ड लेवल पे। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मोटे अनाज हैं उनसे जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा संभावनाएँ हैं कि पेपरों में बनेंगे।
तो मंडवा कोदा का निर्यात अधिकांशतः किस देश को किया जा रहा है? तो ये जापान को किया जा रहा है। Option number D correct answer हो जाएगा। उत्तराखंड में प्रथम डेयरी संघ स्थापित किया गया था, तो प्रथम डेयरी संघ स्थापित किया गया था हल्द्वानी में। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन उत्तराखंड की एक प्रमुख नकदी फसल है? तो प्रमुख नकदी फसल जो है ये गन्ना है। Option number C correct answer हो जाएगा। जीबी पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय का गोविंद बल्लभ पंत की याद में नामकरण किया गया। तो जीबी पंत कृषि विश्वविद्यालय का स्थापना जो हुई थी, स्थापना तो चलो स्थापना आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में साथ में, जब आप अपने मार्क्स स्कोर करोगे तो उसके साथ में जीबी पंत की स्थापना भी बताना। और सही उत्तर नाम जो है इनकी याद में परिवर्तित किया गया था उन्नीस सौ बहत्तर में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो गया। आगे देखिए, उत्तराखंड में गंगा गाय महिला डेयरी योजना लागू की गई। गंगा गाय महिला डेयरी, ये यहाँ पर मुख्यमंत्रियों के नाम है। इनमें से सही उत्तर जो है हरीश रावत के द्वारा शुरू की गई थी ये योजना। उत्तराखंड में मोटे अनाज निम्नांकित फसल समूहों में से किससे संबंधित है? तो उत्तराखंड में मोटे अनाज जो है ये मंडुआ हो गया, झंगोरा हो गया, बाजरा हो गया। तो उत्तराखंड में मोटे अनाज मेनली जो हमारा फोकस है मिलेट मिशन स्कीम के तहत, ये हमने करंट अफेयर्स में भी डिस्कस किया था। उत्तराखंड करंट अफेयर्स मैंने आप लोगों को कहा भी है कि हर मंथ के मैंने डाले हैं पिछले मई तक के, तो आप लोग जरूर एक बार देख लीजिए। हर महीने बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं और उनसे क्वेश्चन बनेंगे। तो मिलेट मिशन स्कीम हमने वहाँ पर डिटेल में डिस्कस की थी। तो मंडवा, झंगोरा और बाजरा, और मैं बता रहा हूँ कि मिलेट मिशन स्कीम से पक्का एक क्वेश्चन आपके पेपर में बनेगा। टिहरी बांध का निर्माण किन नदियों के संगम पर हुआ है? टिहरी बांध का निर्माण जो है किन किन नदियों के संगम पर हुआ है ये बताना है। सही उत्तर आपका भागीरथी और भिलंगना हो गया। अगला देखिए, हॉर्टिकल्चर मिशन पर for north east and Himalaya states का के क्या उद्देश्य हैं? यहाँ पर ऑप्शन देख सकते हैं, बागवानी को प्रोत्साहन, जैविक खेती को प्रोत्साहन, अजैविक खेती को प्रोत्साहन। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है, उपरोक्त सभी। उत्तराखंड की पहाड़ियों में चाल खाल निम्नलिखित में से किसके लिए बने होते हैं? तो चाल खाल बने होते हैं आपके जल संरक्षण के लिए। Option number B correct answer है। उत्तराखंड में कृषि योग्य भूमि का प्रतिशत है तो लगभग जो है आपका thirteen percent, option number C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, सीढ़ीदार खेती संबंधित है, तो सीढ़ीदार खेती अपने उत्तराखंड राज्य से संबंधित है। पिथौरागढ़ जिला का लिंगानुपात है, तो पिथौरागढ़ जिला का लिंगानुपात एक हज़ार बीस, वन जीरो टू वन, एक हज़ार इक्कीस, बीस इक्कीस जो है लगभग है। आगे देखिए, केदारनाथ किस नदी के किनारे अवस्थित है? आखिरी क्वेश्चन ये है, केदारनाथ किस नदी के किनारे स्थित है? तो केदारनाथ जो है मंदाकिनी नदी के किनारे स्थित है। और जिला उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले की जनसंख्या सबसे कम है? सबसे कम जनसंख्या वाला जिला बताना है, तो सही उत्तर हो गया रुद्रप्रयाग। आप अटेम्प्ट करते हुए चल सकते हैं और अपने मार्क्स काउंट करते रहिएगा, एंड में अपना स्कोर जरूर बताएं। थारू जनजाति अधिक जनजाति अधिकांशतः किस स्थान के निवासी हैं? तो थारू जनजातियों का जो मुख्यतः निवास स्थान है वो है आपका Udham Singh Nagar. Option number B इसका सही उत्तर हो जाएगा। उत्तराखंड के जनपदों में प्रांत के किस जनपद में शिक्षितों का प्रतिशत सबसे कम है? यानी सबसे कम शिक्षितों का प्रतिशत यानी साक्षरता प्रतिशत सबसे कम किसकी है इन जनपदों में से? तो सही उत्तर आपका है हरिद्वार। हरिद्वार का, हरिद्वार में शिक्षितों का प्रतिशत सबसे कम है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तराखंड में नहीं पाई जाती है? तो इनमें से देखिए बोक्सा उत्तराखंड की है, भोटिया उत्तराखंड की है, राजी भी उत्तराखंड की है, खरवार जनजाति जो है ये उत्तराखंड की नहीं है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्न उत्तराखंड के निम्न जनपदों में किसमें अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो एस सी एस टी की बात कर रहे हैं, एस टी शेड्यूल ट्राइब्स जो होते हैं उनकी जनसंख्या सबसे अधिक जो ये उधम सिंह नगर में है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हमारे पास है, 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तराखंड उत्तराखंड में नैनीताल जिले का स्थान है। तो नैनीताल जिले का स्थान बताना है 2011 की जनगणना के अनुसार। तो जैसे कि सबको पता ही है, सबसे जो नैनीताल की जन जनसंख्या है वो चौथे स्थान पर है नैनीताल, हो गया हरिद्वार का, और दूसरा आपका देहरादून का है, तीसरा आपका उधम सिंह नगर का है यूएस नगर, और चौथा आपका नैनीताल है। तो चौथा स्थान है नैनीताल। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड का देश में कौन सा स्थान है? जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड का बीसवां स्थान है देश में। ऑप्शन नंबर 20 का सही उत्तर हो जाएगा। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य में न्यूनतम साक्षरता दर किस जिले में थी? सबसे कम साक्षरता दर बतानी है किस जिले में थी। सही उत्तर हो जाएगा आपका Udham Singh Nagar, option number D सही उत्तर हो जाएगा। इनमें से बताना है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का लिंगानुपात है। तो उत्तराखंड राज्य का लिंगानुपात हमें बताना है 2011 की जनगणना के अनुसार। हमारा है नौ सौ तिरसठ। तो उत्तराखंड का लिंगानुपात जो है वो नौ सौ तिरसठ है 2011 की जनगणना के अनुसार। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तराखंड के किस जनपद की ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक है? सबसे ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या जो है किस जनपद की है? तो सही उत्तर है आपका हरिद्वार। हरिद्वार की जनसंख्या सबसे ज़्यादा भी है और ग्रामीण जनसंख्या भी और शहरी जनसंख्या भी हरिद्वार की ही सबसे ज़्यादा है। अगला प्रश्न देखिए, उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व है। जनसंख्या घनत्व बताना है उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व इनमें से कितना है। ऑप्शन देख सकते हैं 159, 165, 170 या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि उत्तराखंड का जो जनसंख्या घनत्व है वो आपको ध्यान रखना है 189 है। तो ये उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व हो गया। अगला देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में महिला साक्षरता प्रतिशत है। महिला साक्षरता प्रतिशत उत्तराखंड में है 70%। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा।
Uttarakhand की दूसरी सबसे अधिक जनसंख्या वाली जनजाति है, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाली दूसरी जनजाति बताना है। सही उत्तर है आपका जौनसारी। और आपके लिए आज का सवाल ये है कि प्रथम कौन है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है। अगला देखिए, Uttarakhand के किस जिले में बागनाथ मंदिर स्थित है? तो बागनाथ मंदिर स्थित है आपका बागेश्वर में, ऑप्शन नंबर सी। आप कनेक्ट करके याद रख सकते हैं, बागनाथ बागेश्वर। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा मंदिर Uttarakhand में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है? तो Uttarakhand में इनमें से सबसे ज्यादा ऊंचाई पर स्थित है तुंगनाथ, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। Uttarakhand के किस जनपद में हर की दून स्थित है? तो हर की दून किस जनपद में स्थित है, बहुत फेमस है हर की दून, और यह स्थित है आपके उत्तरकाशी जनपद में, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। बद्रीनाथ धाम के कपाट खोलने की तिथि किस दिन निश्चित की जाती है? तो एक निश्चित दिन है बद्रीनाथ धाम के कपाट खोलने की तिथि निर्धारित करने के लिए बसंत पंचमी के दिन निर्धारित किए जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, चौबटिया प्रसिद्ध है। चौबटिया बहुत फेमस है, एक तरह से बागान है, फल बहुत तरह तरह के फल यहाँ पर उगाए जाते हैं, तो बागान एवं फल शोध केंद्र के लिए प्रसिद्ध है चौबटिया। ये Uttarakhand के अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, फूलों की घाटी की खोज किसने की थी? फूलों की घाटी की खोज की थी फ्रैंक एस स्मिथ ने। अगला प्रश्न देखिए, तुंगनाथ जो कि पंच केदारों में से एक है, पर शिव के किस अंग की पूजा होती है? तो तुंगनाथ पंच केदारों में से एक है तुंगनाथ, और इसमें यह बताना है कि शिव के कौन से अंग की पूजा होती है। सही उत्तर है आपका बाहा की पूजा होती है यहाँ पर, बाहा और हृदय की। कभी क्वेश्चन में यह भी पूछ लिया जा सकता है, तो बाहा और हृदय की पूजा होती है कहाँ पर? तुंगनाथ में। अगला प्रश्न देखिए, ऋषिकेश को इस नाम से भी जाना जाता है। तो प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है कि विश्व की योग राजधानी किसे कहते हैं, तो सही उत्तर आपका ऋषिकेश है। तो ऋषिकेश को कहा जाता है विश्व की योग राजधानी, ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस जनपद में सिखों का पवित्र स्थल रीठा मीठा साहिब स्थित है? रीठा मीठा साहिब आपका स्थित है चंपावत जनपद में, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्न में पाताल भुवनेश्वर क्या है? पाताल भुवनेश्वर एक गुफा है, बहुत फेमस क्वेश्चन है ये, बार बार पूछ लिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आमतौर पर हरिद्वार में कुंभ मेले की समयावधि मानी जाती है, तो आमतौर पर हरिद्वार में जो कुंभ मेला लगता है उसका जो समय अवधि है वो क्या है? सही उत्तर है आपका मकर संक्रांति से बैसाखी तक, option number B correct answer हो जाएगा। रावण की तपस्थली बैरासकुंड स्थित है, तो रावण की तपस्थली माना जाता है बैरासकुंड, ये किस जिले में स्थित है? यह है आपका चमोली जिले में स्थित, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से अनासक्ति आश्रम किस जिले में है? यहाँ पर अनासक्ति योग टीका भी महात्मा गांधी जी ने लिखी थी कौसानी में, तो वो कहाँ किस जिले में है? बागेश्वर में, option number A correct answer है।
विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है। विश्व पर्यटन दिवस आपका 27 सितंबर को मनाया जाता है। उत्तराखंड का महत्वपूर्ण पर्यटन क्षेत्र खिरसू निम्न में से किस जिले के अंतर्गत आता है? तो खिरसू आता है आपका पौड़ी गढ़वाल के अंतर्गत, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। रिवर राफ्टिंग के लिए उत्तराखंड में स्थान है, तो रिवर राफ्टिंग के लिए उत्तराखंड में स्थान है आपका इनमें से Devprayag, option number C correct answer है। औली मुख्य रूप से प्रसिद्ध है। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए गए हैं, स्कीइंग भी दे दिया, राफ्टिंग भी दे दिया, पैराग्लाइडिंग भी दे दिया और उपयुक्त में से कोई नहीं दे दिया। तो सही उत्तर इसका है स्कीइंग के लिए प्रसिद्ध है औली। पाताल भुवनेश्वर जो गुफा है, अभी हमने डिस्कस किया था क्वेश्चन, पाताल भुवनेश्वर क्या है? तो एक गुफा है और किस जनपद में स्थित है? तो पिथौरागढ़ जनपद में पाताल भुवनेश्वर गुफा स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, उत्तराखंड के पांच प्रयाग हैं, तो पांच प्रयागों के नाम आपको जरूर ध्यान रखने हैं। देखिए कंफ्यूज करने के लिए आपको ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ पर अलग अलग टाइप से दिए हैं। सही उत्तर आपका है ऑप्शन नंबर डी, रुद्रप्रयाग, देवप्रयाग, कर्णप्रयाग, नंदप्रयाग और विष्णुप्रयाग। अगला प्रश्न देखते हैं, 2001 से 11 के दौरान उत्तराखंड में दशकीय वृद्धि दर थी, तो 2001 से और 2011 के बीच में उत्तराखंड की दशकीय वृद्धि दर 18.81% थी। निम्नलिखित में से किस जिले में न्यूनतम जनसंख्या नगरीकरण प्रतिशत है? यानी जनसंख्या का नगरीकरण जिस जिले में सबसे कम हुआ है प्रतिशत में, उस जिले का नाम बागेश्वर है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड की कुल जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो उत्तराखंड की कुल जनसंख्या देश की जनसंख्या का 0.83% है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जिला उत्तराखंड का न्यूनतम दशकीय वृद्धि वाला जिला है? यानी सबसे कम दशकीय वृद्धि किस जिले में रही है? तो नकारात्मक वृद्धि भी रही थी पौड़ी गढ़वाल में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कितने जिलों में लिंगानुपात हजार से अधिक है? अब ऐसे जिलों के नाम बताने हैं कितने जिलों में हजार से अधिक है लिंगानुपात, तो सही उत्तर इसका है सात जिले उत्तराखंड में ऐसे हैं जिनका लिंगानुपात हजार से अधिक है और उन जिलों में आपको ध्यान रखने हैं, नाम ध्यान रख सकते हैं। एक तो अल्मोड़ा हो गया, अल्मोड़ा हो गया पहला, दूसरा हो गया आपका रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग में भी हजार से ऊपर है, तीसरा आपका जो है वो पौड़ी गढ़वाल है, पौड़ी गढ़वाल हो गया, और चौथा आपका हो गया, चौथा जो जिला है आपका वो बागेश्वर है, चार ये हो गए, चौथा जिला बागेश्वर हो गया। और अगर पांचवें जिले की बात करें तो पांचवा जिला आपका जो है वो टिहरी गढ़वाल है, और छठवां जिला जो है आपका, छठवां आपका पिथौरागढ़ है, और सातवां जिला आपका चमोली है। तो ये सात जिलों को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि क्या होता है कि पूछ लिया जाता है कि एक तो कितने जिले हो गए, तो ये तो हमारे पास आसान हो गया याद रखने के लिए कि सात जिले हैं, कौन कौन से जिले हैं ऐसा नहीं पूछा जाएगा, लेकिन जिले दे सकता है, जैसे टिहरी, उत्तरकाशी, ऐसे चार जिलों का सेट दे दिया और उनमें से पूछ लिया कि किसका लिंगानुपात जो है हज़ार से अधिक है, तो थोड़े से ये जिले आपको जरूर ध्यान में रखने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं, 2001 से 11 के मध्य उत्तराखंड में शहरी आबादी में दशकीय वृद्धि दर थी, तो शहरी आबादी में दशकीय वृद्धि दर बताना है, सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर ए 39.94%।
अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस जिले में वशिष्ठ गुफा अवस्थित है? तो वशिष्ठ गुफा बताना है किस जिले में स्थित है। वशिष्ठ गुफा आपका टिहरी गढ़वाल में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस जिले में सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत है? कौन सा जिला है जहां पर अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या का सबसे ज्यादा प्रतिशत निवास करता है? सही उत्तर आपका उधम सिंह नगर है, ऑप्शन नंबर ए। अगर देखिए, अलकनंदा और पिंडर नदी के संगम को कर्णप्रयाग कहते हैं। तो ये तो सभी को पता है कि कर्णप्रयाग में अलकनंदा और पिंडर नदी का संगम होता है। यह किस जिले में स्थित है? तो ये आपका कर्णप्रयाग जो है ये आपका चमोली जनपद में स्थित है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो प्रयाग जो है आपके चमोली में है, बाकी के रुद्रप्रयाग में है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि कर्णप्रयाग जो है वो चमोली जिले में है। निम्नलिखित में से किस जिले में शंकर गुफा अवस्थित है? शंकर गुफा आपका टिहरी गढ़वाल जनपद में है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार शिशु लिंगानुपात में कितने अंकों की गिरावट हुई है? तो शिशु लिंगानुपात में बताना है कितने अंकों अंकों की गिरावट हुई है। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, 18 अंकों की गिरावट हुई है, क्योंकि 2001 में 2001 की जनगणना के अनुसार जो शिशु लिंगानुपात था वो 908 908 था और 2011 के अकॉर्डिंग 2011 के अकॉर्डिंग ये जो है आठ सौ आठ सौ नब्बे रह गया है। तो यानी कुल कितने अठारह अंकों की गिरावट हुई है, ये आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन नंबर डी। और शिशु लिंगानुपात भी पूछा जा सकता है, 2011 में आठ सौ नब्बे, दो हज़ार आठ ग्यारह में आठ सौ नब्बे हो गया है, जबकि 2001 में 908 था। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा दर्शनीय स्थल नैनीताल में अवस्थित नहीं है? अब इनमें से बताना है कि कौन सा नैनीताल में अवस्थित नहीं है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कमलेश्वर मंदिर। कमलेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये भी आप ध्यान रखिए, कमलेश्वर मंदिर जो है आपका ये श्रीनगर में है। तो श्रीनगर में है आपका कमलेश्वर मंदिर, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस वर्ष the zoological survey of India की स्थापना की गई? The zoological survey of India की स्थापना होती है आपके 1916 में, 1916 में। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस नदी पर कोटेश्वर महादेव मंदिर अवस्थित है? तो किस नदी पर कोटेश्वर महादेव मंदिर अवस्थित है? सही उत्तर आपका अलकनंदा नदी पर स्थित है कोटेश्वर महादेव मंदिर। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यटन स्थल पौड़ी गढ़वाल में अवस्थित नहीं है? अब इनमें से देखिए आप, सही उत्तर आपका है सुरकंडा देवी। अब इसका मतलब है कंडोलिया मंदिर पौड़ी गढ़वाल में है, ज्वालपा देवी मंदिर पौड़ी गढ़वाल में है, किशोराय मठ भी पौड़ी गढ़वाल में है और सुरकंडा देवी का मंदिर यह आपका टिहरी गढ़वाल में है। तो ये आपको ध्यान रखना है, सुरकंडा देवी का मंदिर टिहरी गढ़वाल में हो गया और बाकी सब ये पौड़ी गढ़वाल में है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस जिले में न्यूनतम शिशु लिंगानुपात है?
सबसे न्यूनतम शिशु लिंगानुपात बताना है इनमें से। सही उत्तर है आपका पिथौरागढ़, और न्यूनतम है तो इसलिए डेटा भी थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा। 816, 816 जो है शिशु लिंगानुपात है किसका? पिथौरागढ़ का। ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि सबसे न्यूनतम शिशु लिंगानुपात है, इसलिए ये आंकड़ा आपको जरूर याद रखना है। देश में लिंगानुपात के मामले में उत्तराखंड का स्थान कौन सा है? तो लिंगानुपात के मामले में उत्तराखंड का स्थान है तेरहवां। ये आप कनेक्ट शुरू कर लेते हैं। पहला प्रश्न है, तुम्हारे लिए उपन्यास की रचना किसने की? तुम्हारे लिए एक फेमस उपन्यास है जो कि हिमांशु जोशी का है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। गढ़वाली समाचार पत्र के संपादक कौन थे? गढ़वाली समाचार पत्र के संपादक बताना है इनमें से, तो विश्वम्बर दत्त चंदोला जो है गढ़वाली समाचार पत्र के संपादक थे। प्रसिद्ध पुस्तक मसूरी मेडले के लेखक कौन थे? मसूरी मेडले एक बहुत फेमस पुस्तक है, क्वेश्चन बहुत बार ही पूछा गया है। सही उत्तर आपका प्रोफेसर गणेश शैली जो है मसूरी मेडले के लेखक है, तो मसूरी मेडले गणेश शैली, ये आपको ध्यान रखना है। मानोदय काव्य की रचना की थी। मानोदय काव्य काफ़ी फेमस रचना है, बहुत बार ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। काफ़ी क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे आपको जो बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो सही उत्तर इसका है भरत कवि मानोदय काव्य के रचनाकार हैं। बोरीवली से बोरीबंदर तक ये बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है, इसके लेखक बताने हैं, तो इस पुस्तक के लेखक जो हैं शैलेश मटियानी है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। गढ़वाल समाचार का प्रकाशन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? गढ़वाल समाचार का प्रकाशन शुरू हुआ था आपका सन 1902 से। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन हिमालय की बेटी नामक पुस्तक के लेखक हैं? हिमालय की बेटी पुस्तक है, इसके लेखक राधा भट्ट हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। गढ़वाल एंशिएंट एंड मॉडर्न पुस्तक किसने लिखी थी? तो ये पातीराम की बहुत फेमस पुस्तक है Garhwal ancient and modern, option number D. 1935 ईस्वी से इस पत्र का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया गया। इनमें से कौन सा पत्र है जिसका प्रकाशन 1935 से शुरू हुआ था? तो सही उत्तर आपका समता पत्र है। समता पत्र का प्रकाशन 1935 से अल्मोड़ा से शुरू हुआ। दोनों फैक्ट आपको ध्यान रखना है, समता का प्रकाशन कब से हुआ? 1935 से और अल्मोड़ा से। Descriptive list of martial caste of Almora पुस्तिका के लेखक कौन है? यह पुस्तिका जो है ये गंगादत्त उप्रेती की है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। हिमालयन हिमालय गजेटियर के लेखक हैं, तो ये तो बार बार पूछा जाता है, ई एटकिंसन इसके लेखक हैं। ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अब इनमें से बताना है कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर देखिए राष्ट्रीय ज्वाला दुगड्डा से, ये इनके प्रकाशन स्थान है, और इनमें से जो है गलत जो है आज का पहाड़ भी पिथौरागढ़ से, मध्य हिमालय का प्रकाशन देहरादून से नहीं हुआ है। और आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि सही इसका क्या है उत्तर। अगर आ, नहीं पता है तो मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, लेकिन पहले आप लोग अटेम्प्ट जरूर कीजिएगा। मध्य हिमालय का प्रकाशन कहाँ से हुआ था? पहाड़ का नैनीताल से ही हुआ है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। आप कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। किस समाचार पत्र ने भगत सिंह की फांसी की घटना को सरकार का गुंडापन करार दिया? तो ये स्वाधीन प्रजा जो समाचार पत्र था उसमें लिखा था कि भगत सिंह की जो फांसी की सजा है वो सरकार का गुंडापन था। The hills नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? द हिल्स समाचार पत्र का प्रकाशन 1842 में हुआ। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। उत्तराखंड में बोली जाने वाली जौहारी बोली निम्न में से किस वर्ग के अंतर्गत आती है? जौहारी बोली जो है, और इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उत्तराखंड के साहित्य से या फिर भाषा से, तो जौहारी बोली का किस वर्ग में आती है? ये आती है उत्तरी कुमाऊनी में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए कुमाऊं विश्वविद्यालय, और इस पर उत्तराखंड का भाषा साहित्य जो है इसमें गढ़वाली कुमाऊनी के जो खंड हैं इनसे बहुत बार क्वेश्चन पूछ रहे हैं आप धीरे धीरे। तो उत्तराखंड के साहित्य पे एक वीडियो जरूर लाऊंगा मैं, और बहुत अच्छे से इसके कंप्लीट नोट्स आप लोगों को मिल जाएंगे। अगला है कुमाऊं विश्वविद्यालय नैनीताल की स्थापना हुई थी, किस वर्ष में हुई थी? तो कुमाऊं विश्वविद्यालय की स्थापना 1973 में होती है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। कुमाऊं क्षेत्र के मौखिक रूप से पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होने वाली पौराणिक लोक गाथाएं क्या कहलाती हैं? तो ये पौराणिक लोक गाथाओं को जौगर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। उत्तराखंड में आईआईएम कहाँ स्थित है? तो आईआईएम उत्तराखंड में काशीपुर में है, उधम सिंह नगर जो पड़ता है। ग्रीन स्कूल की अवधारणा का प्रतिपादक कौन है? ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। ग्रीन स्कूल की अवधारणा जो है वीरेंद्र रावत ने ग्रीन स्कूल की अवधारणा दी थी, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नोट करके क्वेश्चन रख सकते हैं, पूछा जा सकता है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? तो ये तो सभी को पता होगा, 2010 में लागू हुआ था, 2009 में एक्ट बना था। अक्षय पात्र योजना उत्तराखंड के कितने जिलों में शुरू की गई? अक्षय पात्र योजना बहुत इंपॉर्टेंट है। सही उत्तर है चार जिलों में यह अक्षय पात्र योजना शुरू की गई है। उत्तराखंड में भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो वन अनुसंधान संस्थान आपका देहरादून हो गया। कुमाऊं केसरी की उपाधि से किसे नवाजा गया है? कुमाऊं केसरी कहा जाता है बद्रीदत्त पांडे को। अगला देखिए, चमोली के रैणी गांव में किसके नेतृत्व में वन कटाई के विरोध में आंदोलन चलाया गया? तो ये गौरा देवी के नेतृत्व में चलाया गया था। उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष, तो उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष आपको बताने हैं यहाँ पर। सही उत्तर आपका हो गया DD Pant, option number A. Uttarakhand के गांधी, ये तो इंद्रमणि बडोनी सभी को पता है। निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्रता सेनानी नहीं था? इनमें से स्वतंत्रता सेनानी नहीं थे, तो स्वतंत्रता सेनानी नहीं थे गौरा देवी, चिपको मूवमेंट से इनका संबंध है, बाकी सभी का संबंध जो है स्वतंत्रता आंदोलन से भी था। वर्ष 1928 में गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन किसने किया? तो गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन यहाँ पर बताना है जयानंद भारती ने किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। प्रसिद्ध साहित्यकार शैलेश मटियानी का जन्म उत्तराखंड के किस जनपद में हुआ? प्रसिद्ध साहित्यकार शैलेश मटियानी का जन्म जो है इनका अल्मोड़ा में हुआ था। Option number D. Yashodhar Mathpal का नाम किस विधा से जुड़ा है? तो यशोधर मठपाल जो हैं ये बहुत फेमस हैं, इनका नाम जो है वो आपका चित्रकला से जुड़ा हुआ है, लेकिन इन्होंने जो चित्रकला है, जैसे आपके जो गुफाओं की चित्रकला, इनकी खोज में इनका विशेष योगदान जाता है। शिव प्रसाद डबराल को जाना जाता है। शिव प्रसाद डबराल जो है एक इतिहासकार हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। दसोली ग्राम स्वराज संघ के संस्थापक बताने हैं, तो दसोली ग्राम स्वराज संघ के संस्थापक है चंडी प्रसाद भट्ट। अगला देखिए, गढ़ केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो कुमाऊं केसरी बताया था अभी बद्रीदत्त पांडे, और गढ़ केसरी आपका हो गया Anusuiya Prasad Bahuguna, option number D. अगला देखिए, गब्बर सिंह नेगी संबंधित हैं। गब्बर सिंह नेगी से क्या कौन सा अवार्ड संबंधित है यहाँ पर? तो इनसे संबंधित है आपका Victoria Cross, option number C सही उत्तर हो जाएगा। पंडित गोविंद बल्लभ पंत को हिमालय पुत्र की उपाधि किसके द्वारा दी गई? तो ये उपाधि दी गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने गोविंद बल्लभ पंत को हिमालय पुत्र की उपाधि दी थी। चित्रकला के क्षेत्र में पद्मश्री पाने वाले राज्य के प्रथम व्यक्ति हैं। तो प्रथम व्यक्ति चित्रकला के क्षेत्र में जिन्हें जो है पद्मश्री मिला है तो रणवीर सिंह बिष्ट हैं। ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर है। सन 1815 में लिखित गोरखवाणी, जिसे गढ़वाली भाषा के लिखित साहित्य का आरंभ माना जाता है, इसके लेखक कौन है? गोरखवाणी के लेखक आपके हैं सुदर्शन शाह, ऑप्शन नंबर बीस सही उत्तर है। निम्न में से किसे वर्ष 1961 में पद्म भूषण तथा 1968 में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया 1968 में और 1961 में उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। अगला देखिए, युगवाणी पत्रिका की स्थापना किसने की थी? युगवाणी पत्रिका Gopeshwar Kothiyal, option number D इसका सही उत्तर है। किस समाचार पत्र को उत्तर भारत के प्रथम पत्र की मान्यता प्राप्त थी? उत्तर भारत के प्रथम पत्र की मान्यता प्राप्त थी आपके द हिल्स को, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। छात्रों में छिपी प्रतिभा को निखारने के लिए माह के किस दिन को प्रतिभा दिवस मनाया जाता है? तो प्रतिभा दिवस मनाया जाता है अंतिम शनिवार को प्रतिभा दिवस मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर है। पढ़े भारत बढ़े भारत कार्यक्रम का संबंध किससे है? पढ़े भारत बढ़े भारत कार्यक्रम का संबंध है आपका पढ़ने लिखने की आदतों का विकास करने से है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। उत्तराखंड मानव विकास रिपोर्ट 2019 के अनुसार वयस्क साक्षरता दर कितने प्रतिशत रही? तो 2019 की जो उत्तराखंड मानव विकास रिपोर्ट है इसके अनुसार वयस्क साक्षरता 84.6 प्रतिशत रही। Institute of Himalayan Environment Research and Education कहाँ अवस्थित है? तो ये अवस्थित है आपका अल्मोड़ा में, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। उत्तराखंड में मैती आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो कल्याण सिंह रावत, आसान सा क्वेश्चन है ये। निम्न में से किसे काली कुमाऊं का शेर भी कहा जाता है? ये इंपॉर्टेंट है, काली कुमाऊं का शेर आपका कहा जाता है हर्षदेव औली को, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से किसे उत्तराखंड का वृक्ष मानव कहा जाता है? तो विश्वेश्वर दत्त सकलानी जो है वृक्ष मानव कहलाते हैं।
निम्न में से किस अखबार को पत्रकारिता की नींव की ईंट कहा जाता है? तो सही उत्तर इसका है गढ़वाली जो अखबार है इसे पत्रकारिता की नींव की ईंट कहा जाता है। और अगला और लास्ट प्रश्न है, उत्तराखंड की पहली महिला जो उत्तराखंड स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जेल गई, तो सही उत्तर इसका है विस्नी देवी शाह। और I hope शासित प्रदेश का सहयोगी बना है, तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए गोवा का सहयोगी बना है। करंट अफेयर्स वीडियो में हमने डिटेल में डिस्कस किया है पर्यटन के ये जो मेमोरेंडम साइन हुआ था उत्तराखंड और गोवा के बीच में, नहीं देखा है तो जाके करंट अफेयर्स के वीडियोस जरूर देखें उत्तराखंड के। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में स्किल इंडिया मिशन के तहत कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने देश भर के कितने जिलों में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय शिक्षुता मेला का आयोजन किया? यह आयोजन किया है 200 जिलों में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखिए, 13 मई 2023 को उत्तराखंड के किस स्थान पर श्री अन्न महोत्सव 2023 का शुभारंभ किया गया? तो उत्तराखंड के 13 मई 2023 का ये भी हमने करंट अफेयर्स में डिस्कस किया था, हाथी बड़कला में शुभारंभ किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, वर्ष 2022-23 के लिए राज्य का सकल घरेलू उत्पाद कितना अनुमानित किया गया है? 2022-23 के लिए सकल घरेलू उत्पाद जो है वो अनुमानित किया गया है 3.02 लाख करोड़ रुपए। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। डेटा आपको जरूर ध्यान रखना है, नोट डाउन करके रख लीजिए, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, खासकर प्री एग्जाम्स जो भी होते हैं PCS UKPSC के। वित्तीय वर्ष 2021-22 में राज्य में प्रचलित भावों पर द्वितीय क्षेत्र के उप क्षेत्रों में विनिर्माण उप क्षेत्र का योगदान कितना रहा? तो विनिर्माण उप क्षेत्र का योगदान रहा है 18.39%। Option number A correct answer है। वर्ष 2021-22 के में प्रचलित मूल्यों पर तृतीय क्षेत्र की उपमदों के अंतर्गत सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? तो सर्वाधिक योगदान जो है वो व्यापार, होटल एवं जलपान गृह का है। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर है। वर्ष 2021-22 में राज्य में स्वास्थ्य में व्यय का प्रतिशत कितना है? तो स्वास्थ्य में राज्य का व्यय लगभग जो है वो 6.93% है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। राज्य की सकल प्राप्तियों में व्यापार मूल्यवर्धित कर का योगदान है। व्यापार मूल्यवर्धित कर का योगदान बताना है। सही उत्तर है 66% जो है व्यापार या मूल्यवर्धित कर का योगदान रहता है। राज्य की आय का प्रमुख एवं महत्वपूर्ण स्रोत है। राज्य की आय का प्रमुख और महत्वपूर्ण स्रोत जो है व्यापार कर और मूल्यवर्धित कर है, क्योंकि अभी हमने देखा 63% जो है इसी का योगदान है। वर्ष 2021-22 में राज्य के सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर में उच्च वृद्धि दर आंकी गई। किसमें एक तरह से उच्च वृद्धि दर आंकी गई है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए निर्माण की। वर्ष 2020-21 में राज्य की प्राप्ति प्रति व्यक्ति आय रही, तो राज्य की प्रति व्यक्ति आय जो रही वो रही लगभग 1,85,761 रुपये। वर्तमान में प्रारंभ कार्यों के सापेक्ष कार्य पूर्ति में राज्य का देश में कौन सा स्थान है? कार्य पूर्ति में राज्य का देश में स्थान प्रथम है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। वर्ष 2022-23 में माह दिसंबर 2022 तक राज्य का कुल राजस्व संग्रह रहा है। कुल राजस्व संग्रह रहा है नौ हज़ार तीन सौ पॉइंट सिक्स फोर करोड़ रुपए। अगला देखिए, राज्य में महंगाई नियंत्रण एवं वित्तीय प्रबंधन हेतु प्रदेश सरकार राजकोषीय घाटे को जीडीपी के अधिकतम कितने प्रतिशत की सीमा में निरंतर रख रही है? तो जीडीपी को रख रही है ऑप्शन नंबर सी, तीन प्रतिशत रख रही है, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना कब लागू की गई? तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना ये लागू की गई 2018 में, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। पीएम किसान योजना के अंतर्गत पात्र किसान परिवारों को बैंक खातों में प्रतिवर्ष कितनी धनराशि उपलब्ध कराई जाती है? तो उपलब्ध कराई जाती है छः हज़ार रुपये, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। तीन किस्तों में ये टू थाउजेंड टू थाउजेंड करके उपलब्ध होती है। प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना नामक वृद्धावस्था पेंशन में शामिल होने की आयु क्या है? तो इसमें शामिल होने की आयु जो है अठारह से चालीस वर्ष है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। National digital live stock mission के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा पायलट प्रोजेक्ट के रूप में योजना दो जनपदों देहरादून और हरिद्वार में क्रियान्वित की जा रही है। सही उत्तर है इसका 2021 से, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है। उत्तराखंड वन वन संसाधन प्रबंधन परियोजना प्रारंभ की गई। वन संसाधन प्रबंधन परियोजना प्रारंभ की गई है वर्ष 2014-15 से। उत्तराखंड स्पेस एप्लीकेशन सेंटर कहाँ अवस्थित है? Uttarakhand space application centre very important question है और ये स्थित है आपका देहरादून में, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। भारतीय वन सर्वेक्षण एफएसआई की 2021 की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड राज्य के वनावरण में कितने वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है? ये वृद्धि हुई है दो वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। सड़क दुर्घटनाओं को न्यूनतम करने हेतु हम सफ़र अलर्ट ऐप का प्रयोग करने वाला देश का पहला राज्य है। सही उत्तर है उत्तराखंड हम सफ़र अलर्ट ऐप। उत्तराखंड राज्य में I RAD integrated road accident database परियोजना कब लागू की गई? तो ये योजना लागू की गई थी 2022 में, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है इसका। प्रदेश में निरंतर हो रहे पलायन को रोकने, रोजगार प्रदान करने, स्थानीय संस्कृति व उत्पादों से परिचित कराने के उद्देश्य से दीनदयाल उपाध्याय गृह आवास विकास योजना कब प्रारंभ की गई? ये योजना प्रारंभ हुई है वर्ष 2018 से। हाल ही में केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश को बेस्ट टूरिज्म डेस्टिनेशन अवार्ड दिया गया? ये बेस्ट टूरिज्म डेस्टिनेशन का अवार्ड उत्तराखंड को दिया गया था लास्ट ईयर। अगला देखिए, नीति आयोग की एक्सपर्ट प्रिपेयर्डनेस, प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में वर्ष 2021 में हिमालयी राज्यों के तहत उत्तराखंड का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो उत्तराखंड का स्थान प्राप्त हुआ है पहला, ऑप्शन नंबर सी उत्तर है। हिमालयी राज्यों में पहला स्थान है। दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना के अंतर्गत वर्ष 2019 से 23 तक कितने ग्रामीण गरीब युवाओं को प्रशिक्षित करने का लक्ष्य रखा गया है? सही उत्तर है इसका पच्चीस हजार ग्रामीण युवाओं को प्रशिक्षित करने का लक्ष्य रखा गया है। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना प्रारंभ की गई। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना जो है ये प्रारंभ हुई है वर्ष 2020 में। मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना कब आरंभ की गई? मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना, ये योजनाएं काफ़ी पूछी जाती हैं, ऑप्शन नंबर ए वर्ष 2021-22 में।
वर्ष 2021-22 में कृषि एवं सहवर्गीय क्षेत्र का जीएसडीपी में योगदान रहा। कृषि एवं सहवर्गीय क्षेत्र में जीएसडीपी का जो योगदान रहा है वो रहा है 0.77% और राज्य की मुख्य फसल क्या है? तो मुख्य फसल राज्य की गेहूं हो गया, option number B. Cropping pattern वर्ष 2020-21 के अनुसार कुल बोए गए क्षेत्रफल में किस फसल का शत प्रतिशत सबसे अधिक है? तो कुल बोए गए फसल में सबसे ज़्यादा जो है गेहूं का प्रतिशत है, इसीलिए मुख्य फसल हमारी गेहूं हो गई। निम्न में से कौन से कार्यक्रम प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का घटक या के घटक हैं? तो इनमें से बताना है कौन सी योजनाएं पर ड्रॉप मोर क्रॉप, हर खेत को पानी, समेकित जलागम विकास कार्यक्रम, ये सभी जो हैं पीएमकेएसवाई प्रधानमंत्री किसान सिंचाई योजना के तहत संचालित किए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री राज्य कृषि विकास योजना किस वर्ष से संचालित की जा रही है? मुख्यमंत्री राज्य कृषि विकास योजना इंपॉर्टेंट है, सही उत्तर है वर्ष 2021 से। एक जनपद एक उत्पाद, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं सुमेलित है? सही सुमेलित नहीं है वो बताना है। तो इनमें से हरिद्वार मशरूम सही है, उत्तरकाशी सेवा आधारित, देहरादून बकरी उत्पाद, नैनीताल जो है सही नहीं इनमें से, तेजपत्ता एवं मसाला, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर है। एक जनपद एक उत्पाद के अंतर्गत राज्य का कौन सा जिला मसाले के लिए जाना जाता है? तो राज्य का मसाले के लिए चंपावत जिला जाना जाता है, ऑप्शन नंबर सी। प्रदेश में वन्या कार्यक्रम का संबंध किससे है? वन्या कार्यक्रम का संबंध है रेशम कीट पालन से, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन करके रख लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, national digital live stock mission योजना प्रदेश के किन दो जनपदों में क्रियान्वित की जा रही है? सही उत्तर है देहरादून और हरिद्वार में। भारत का दुग्ध उत्पादन में विश्व में कौन सा स्थान है? तो दुग्ध उत्पादन में भारत का स्थान है प्रथम, ऑप्शन नंबर बी। देश का प्रथम कंजर्वेशन रिजर्व है, देश का प्रथम कंजर्वेशन रिजर्व आसन कंजर्वेशन रिजर्व है, ऑप्शन नंबर ए। राज्य का सर्वाधिक उद्यम वाला जिला कौन सा है? सबसे ज़्यादा उद्यमिक या औद्योगिक जिला आप बोल सकते हैं हरिद्वार है। जीबी पंत राष्ट्रीय हिमालयी पर्यावरण एवं सतत विकास संस्थान कहाँ अवस्थित है? ये संस्थान है आपका अल्मोड़ा में, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। राज्य का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार है, राज्य का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार केदारनाथ वन्य जीव विहार हो गया, ऑप्शन नंबर ए। राज्य की सर्वाधिक जल प्रवाह वाली नदी है, सर्वाधिक जल प्रवाह वाली नदी अलकनंदा नदी हो गई। एशिया का सबसे ऊंचा बांध जो है टिहरी बांध हो गया, ऑप्शन नंबर बी। राज्य की सर्वाधिक लंबी नदी आ गई तो लंबी काली नदी हो गई, शारदा नदी, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो गया इसका। अगला देखिए, राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है, सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान हमारा फूलों की घाटी हो गया, ऑप्शन नंबर ए। चाय विकास बोर्ड द्वारा वर्तमान में एक आधुनिकतम मृदा परीक्षण प्रयोगशाला की स्थापना कहाँ की गई है? ये की गई है नैनीताल में, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अंडे के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? अंडे के उत्पादन में भारत का तीसरा स्थान है। ऋषिकेश कर्णप्रयाग प्रस्तावित रेल परियोजना उत्तराखंड के कितने शहरों को आपस में जोड़ेगी? ये पांच शहरों को आपस में जोड़ेगी ऋषिकेश कर्णप्रयाग जो रेल परियोजना प्रस्तावित है। तो कुल मिलाकर
इसमें हम देखते हैं बिना किसी देरी के
वित्तीय वर्ष 2021-22 में प्रचलित मूल्यों पर उत्तराखंड के सकल राज्य घरेलू उत्पाद में द्वितीयक क्षेत्र का योगदान था। तो दोस्तों, हमने उत्तराखंड का बजट का एक वीडियो डिस्कस किया है, उसमें हमने प्रॉपर डिस्कस किया है प्राइमरी सेक्टर का कितना योगदान है, सेकेंडरी का कितना योगदान है। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है बजट 2022-2023 का, तो वो आप ज़रूर जाके देख लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और सही उत्तर इसका है 46.21%। उत्तराखंड राज्य की नई निर्यात नीति कब लागू की गई? तो नई निर्यात नीति लागू की गई है दिसंबर 2021 में। उत्तराखंड राज्य शिल्प रत्न पुरस्कार योजना के अंतर्गत वर्ष 2021-22 में राज्य के कितने शिल्पियों को पुरस्कार प्रदान किए गए? तो 2021-22 में उत्तराखंड राज्य शिल्प रत्न पुरस्कार के तहत चौवन शिल्पियों को पुरस्कार प्रदान किए गए। उत्तराखंड राज्य के उत्कृष्ट उत्पादों को किस ब्रांड के नाम से विपणन किया जाता है? तो ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, हिमाद्री ब्रांड से। सिडकुल के एरोमा औद्योगिक पार्क की स्थापना कहाँ की गई है? तो एरोमा औद्योगिक पार्क जो है, एरोमा का मतलब होता है सुगंध वाले, तो सुगंध वाले एक तरह से पुष्प यहाँ पर उगाए जाएंगे। तो ऐसे एरोमा पार्क की स्थापना की गई है आपका काशीपुर में, जो कि आपका यूएस नगर का हो गया। भारत रत्न भारत सरकार द्वारा जारी logistic ease across different status 2021 में उत्तराखंड की रैंक कौन सी है? तो उत्तराखंड की रैंक थी इस इंडेक्स में तेरहवीं रैंक थी, ऑप्शन नंबर ए। उत्तराखंड राज्य में वर्तमान में मैग्नेसाइट खनिज की कितनी खदानें स्वीकृत हैं? तो मैग्नेसाइट खनिज की खदानें उत्तराखंड में तीन खदानें स्वीकृत हैं, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। वर्तमान में उत्तराखंड राज्य में सोप स्टोन खनिज की कितनी खदानें? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, खनिज से अगर रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो यहाँ से बन सकता है। सही उत्तर है इसका 145। तो 145 जो खदानें हैं वो सोप स्टोन की स्वीकृत हैं उत्तराखंड में। उत्तराखंड राज्य सरकार द्वारा वर्ष 2025-26 तक खनिजों से कितना राजस्व प्राप्ति का लक्ष्य अनुमानित है? तो यह अनुमानित है लगभग 1500 करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के संदर्भ में गलत है? तो इनमें से गलत कथन बताना है हमें। देख सकते हैं यहाँ पर कि यह असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के लिए वृद्धावस्था सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक पेंशन योजना है, सही है। एक स्वैच्छिक और अंशदायी पेंशन योजना है, यह भी सही है। इसमें शामिल होने वाले श्रमिक की न्यूनतम आयु 20 वर्ष होनी चाहिए, ये गलत है। इसमें श्रमिक द्वारा न्यूनतम पचपन रुपये से लेकर अधिकतम दो सौ रुपये का मासिक योगदान करने का प्रावधान है। तो इनमें से ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, जो कि गलत कथन है।
सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम नीति 2015 में उत्तराखंड राज्य को कितनी श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है? तो जो लघु सूक्ष्म और मध्यम उद्योग नीति 2015 की है, इसके तहत उत्तराखंड को वर्गीकृत किया गया है पांच श्रेणियों में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम नीति 2015 कब तक प्रभावी रहेगी? तो यह नीति आपकी प्रभावी रहेगी 31 मार्च 2023 तक। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, हर क्वेश्चन ही इसमें इंपॉर्टेंट है। सूक्ष्म एवं लघु उद्यम क्षेत्र में महिलाओं की पर्याप्त भागीदारी सुनिश्चित करने के उद्देश्य से महिला विशेष महिला उद्यमी विशेष प्रोत्साहन योजना कब प्रारंभ की गई? तो महिला उद्यमी विशेष प्रोत्साहन योजना ये शुरू की गई थी 2015 में। आप लोग क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं और अपने मार्क्स कमेंट बॉक्स में लिखें कि आप इसमें थर्टी प्लस मार्क्स भी ले आ रहे हैं। अगर आप थर्टी प्लस प्लस मार्क्स ले आते हैं तो आपकी तैयारी बहुत बेहतरीन लेवल पे है। महिला उद्यमी विशेष प्रोत्साहन योजना के तहत प्राप्त पूंजीगत उपादान सहायता राशि की अधिकतम सीमा कितनी है? तो इसके तहत जो सहायता राशि दी जाती है उसकी अधिकतम सीमा 25 लाख रुपए। उत्तराखंड राज्य की नई स्टार्टअप नीति 2022 के तहत आगामी पाँच वर्ष में कितने स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने का लक्ष्य तय किया गया है? तो लक्ष्य तय किया गया है हजार स्टार्टअप्स को बढ़ाने का। नई स्टार्टअप नीति 2022 के अंतर्गत राज्य के कितने नए इनक्यूबेशन सेंटर स्थापित करने का लक्ष्य रखा गया है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका तीस सेंटर, ऑप्शन नंबर सी। राज्य की नई स्टार्टअप नीति 2022 के अंतर्गत छात्र उद्यमियों के स्टार्टअप्स को वित्तीय प्रोत्साहन के लिए मासिक भत्ता देय राशि कितनी है? तो मासिक भत्ता देय राशि इस नीति के तहत है पंद्रह हजार रुपये, ऑप्शन नंबर बी। देखिए, ट्रेडमार्क और औद्योगिक डिजाइन के लिए आवेदन करने पर राज्य की नई स्टार्टअप नीति 2022 में प्रतिपूर्ति सहायता राशि कितनी तय की गई है? तो राज्य औद्योगिक नीति के जो सारे क्वेश्चन यहाँ पर स्टार्टअप नीति के सारे क्वेश्चन आ गए हैं। इसका सही उत्तर है दस हजार रुपये प्रति माह। अगला प्रश्न, राज्य की नई स्टार्टअप नीति 2022 में वेंचर फंड की स्थापना के लिए कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? वेंचर फंड की स्थापना के लिए 200 करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान है। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के तहत पात्र गतिविधियों में शामिल नहीं है? मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना के तहत पात्र गतिविधियों में शामिल नहीं है कृषि, बाकी सभी हैं, विनिर्माण भी है, संरक्षित कृषि है और सेवा भी है। मुख्यमंत्री स्वरोजगार अति सूक्ष्म नैनो उद्यम योजना के तहत प्रदान किए जाने वाले बैंक ऋण की सीमा कितनी है? तो मुख्यमंत्री स्वरोजगार अति सूक्ष्म नैनो उद्यम योजना और इसके तहत जो बैंक ऋण प्रदान किए जाने की सीमा है वो है आपका पचास हजार रुपये, ऑप्शन नंबर बी।
राज्य की एक जनपद दो उत्पाद योजना कब लागू की गई? ये वेरी इंपॉर्टेंट है, हमने उत्तराखंड के जो करंट अफेयर्स पिछले डिस्कस किए हैं वहां पर भी इन क्वेश्चन को डिस्कस किया है। सही उत्तर इसका है सितंबर 2021 में एक जनपद दो उत्पाद नीति लागू की गई। निम्नलिखित में से राज्य के किस स्थान पर ग्रामीण हाट स्थापित नहीं है? ग्रामीण हाट कहाँ पर स्थापित नहीं है इनमें से? सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हरिद्वार, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से किस स्थान पर एस एस एम ई विभाग द्वारा Nanda Devi excellence for handloom and natural fibre का संचालन किया जा रहा है? तो इसमें जगह का नाम बताना है। सही उत्तर आपका Matena, option number A. Swajal 2.0 के अंतर्गत अभिलाषी जनपदों के रूप में उत्तराखंड राज्य के कौन से दो जनपदों का चयन किया गया है? स्वजल 2.0 योजना है घर घर एक तरह से पानी पहुंचाने वाली। सही उत्तर इसका है हरिद्वार एवं उधम सिंह नगर। वर्ष 2022 में माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा उत्तराखंड राज्य की कितनी ग्राम पंचायतों को स्वच्छता गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो नंबर्स पूछे जाएंगे, आपको ग्राम के नाम नहीं याद रखने हैं। कितने ग्रामों को स्वच्छता गौरव पुरस्कार मिला है? सही उत्तर है आपका इक्यावन ग्रामों को स्वच्छता गौरव पुरस्कार दिया गया। स्वच्छ जल उपलब्ध कराने के उद्देश्य से कोलीढेक झील का निर्माण किस जनपद में किया जा रहा है? तो कोलीढेक झील इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका निर्माण किया जा रहा है चंपावत जनपद में, ऑप्शन नंबर डी। उत्तराखंड जलवायु अनुकूल बारानी कृषि परियोजना का क्रियान्वयन किस वर्ष शुरू हुआ या फिर होगा? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है 2023 में, इसी वर्ष। उत्तराखंड जलवायु अनुकूल बारानी कृषि परियोजना को किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था द्वारा सहयोग प्रदान किया जा रहा है? तो ये बारानी कृषि योजना जो है इसको सहयोग दिया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास निधि वित्त पोषित एकीकृत आजीविका सहयोग परियोजना का शुभारंभ किस वर्ष में हुआ था? I F A D. तो ये आपको ध्यान रखना है, इसकी शुरुआत हो गई थी आपकी 2012 में, ऑप्शन नंबर ए। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना समेकित जलागम विकास कार्यक्रम हेतु वित्त पोषण में केंद्र एवं राज्य सरकार की हिस्सेदारी क्रमशः है। तो इसमें केंद्र की हिस्सेदारी और राज्य की हिस्सेदारी, केंद्र की हिस्सेदारी इसमें 90% है और 10% जो है वो आपके राज्य की हिस्सेदारी है। जामरानी बांध बहुउद्देशीय परियोजना के तहत उत्तराखंड राज्य के किस शहर हेतु स्वच्छ पेयजल की सुविधा सुनिश्चित की जाएगी? तो इसका सही उत्तर है आपका हल्द्वानी शहर के लिए स्वच्छ पेयजल की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी जामरानी बांध परियोजना से। उत्तराखंड राज्य में वर्तमान में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? तो वर्तमान में राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई आपको ध्यान रखना है लगभग जो है 3600 किलोमीटर है, ऑप्शन नंबर सी।
प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का शुभारंभ निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में किया गया? प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना ये अटल बिहारी वाजपेयी जी के कार्यकाल में किया गया था, ऑप्शन नंबर बी। वर्तमान में उत्तराखंड राज्य में संचालित रेल लाइनों की कुल लंबाई लगभग कितनी है? और रेल लाइनों की लगभग लंबाई जो है आपका, ये आपका है 340 किलोमीटर, ऑप्शन नंबर बी। राज्य के किस शहर में यातायात को यातायात के दबाव को कम करने हेतु रिस्पना एवं बिंदाल नदी पर एलिवेटेड रोड का निर्माण कार्य प्रस्तावित है? तो रिस्पना और बिंदाल नदी पर एक एलिवेटेड रोड, यानी कि जो हवा में एक तरह से रोड एलिवेटेड ऊंचाई पर जो रोड बनेगी, तो ये किस जगह पर एक तरह से प्रस्तावित है? सही उत्तर आपका हो जाएगा देहरादून, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किस नदी पर सूर्यधार बैराज का निर्माण किया जा किया गया है? सूर्यधार बैराज, सूर्यधार बैराज का निर्माण किया गया है जाखन नदी पर, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अर्धनगरीय क्षेत्रों के लिए विश्व बैंक सहायतित परियोजना के तहत निम्नलिखित में से किस जनपद का चयन नहीं किया गया है? ऐसे जनपद का बताना है जिसका चयन इसमें नहीं किया गया है। सही उत्तर हो जाएगा आपका पिथौरागढ़। वित्तीय वर्ष 2022-23 हेतु स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत राज्य का व्यक्तिगत घरेलू शौचालय निर्माण का लक्ष्य कितना निर्धारित किया गया है? तो ये लक्ष्य निर्धारित किया गया था बारह बत्तीस छः यानी बारह हजार तीन सौ छब्बीस। उत्तराखंड परिवहन निगम की बसों में वरिष्ठ नागरिकों हेतु निःशुल्क यात्रा सुविधा कब से प्रारंभ की गई? तो वरिष्ठ नागरिकों हेतु निःशुल्क यात्रा सुविधा प्रारंभ की गई 2015 से। उत्तराखंड राज्य में I RAD integrated road accident database परियोजना लागू किए जाने की तिथि कौन सी है? तो आई रेड योजना लागू की गई है चौबीस पाँच दो हजार बाईस को। अगला प्रश्न हमारे पास है, भारत सरकार के सहयोग से उत्तराखंड राज्य में ऑटोमेटेड फिटनेस टेस्टिंग लेन की स्थापना किन दो स्थानों पर की जा रही है? तो ये की जा रही है ऋषिकेश एवं कोटद्वार में। Vehicle location tracking command and control centre परिवहन मुख्यालय की स्थापना कहाँ की गई है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है आपका देहरादून में, ऑप्शन नंबर डी। राज्य में पंडित दीनदयाल उपाध्याय होम स्टे विकास योजना शुरू करने का उद्देश्य कौन सा है? प्रदेश से पलायन को रोकना, रोजगार सृजित करना, स्थानीय संस्कृति व उत्पादों की ख्याति बढ़ाना। तो ये चारों तीनों ही सही है।
उत्तराखंड विधानसभा की सदस्य संख्या कितनी है? उत्तराखंड विधानसभा में सदस्य संख्या जो है वो 70 है और क्वेश्चन की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाती है, वहाँ पर आपको पिछले पेपर्स की भी पीडीएफ मिल जाएगी। तो टेलीग्राम आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर सकते हैं।
अगला है राष्ट्र, उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कौन करता है? तो राष्ट्रपति शासन की सिफारिश राज्यपाल के द्वारा की जाती है, वो कोई भी राज्य हो, उत्तराखंड हो या कोई अन्य राज्य भी हो। अगला है राज्य वित्त आयोग है एक। राज्य वित्त आयोग के बारे में पूछा गया है कि किस तरह की संस्था है, इनमें से विधिक है, असंविधिक है या फिर संवैधानिक है। सही उत्तर हो जाएगा राज्य वित्त आयोग जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। एक स्वतंत्र जिले के रूप में, ये स्वतंत्र होगा, एक स्वतंत्र जिले के रूप में रुद्रप्रयाग की स्थापना कब की गई? तो रुद्रप्रयाग की स्थापना की गई थी 1997 में। अब तक उत्तराखंड में कितनी महिलाएं मुख्यमंत्री के पद पर रही हैं? तो ये कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन दिया है। अब तक कोई भी महिला उत्तराखंड की मुख्यमंत्री नहीं रही है। उत्तराखंड विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो उत्तराखंड विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष यशपाल आर्य हो गया, आसान सा प्रश्न है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितनी आयु तक अपने पद पर बने रह सकते हैं? तो उच्च न्यायालय जो हमारा हाई कोर्ट है, स्टेट हाई कोर्ट जो होते हैं, उनके जो न्यायाधीश होते हैं वो अपने पद पर बने रह सकते हैं 62 इयर्स तक। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों को हटाने का अधिकार किसको है? राज्य लोक सेवा आयोग के जो सदस्य होते हैं उनको राष्ट्रपति हटा सकते हैं। उत्तराखंड राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? उत्तराखंड राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन बताना है। तो राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन होता है 2013 में। ग्राम पंचायत का सदस्य या प्रधान चुने जाने हेतु न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है। न्यूनतम आयु जो है वो 21 वर्ष निर्धारित की गई है। निम्नलिखित में से कौन सा लोकसभा क्षेत्र राज्य में अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित है? इनमें से जो है, जो आपका अल्मोड़ा लोकसभा क्षेत्र है ये अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। रुद्रप्रयाग जिले का समस्त क्षेत्र किस लोकसभा क्षेत्र का हिस्सा है? तो रुद्रप्रयाग जिले का जो पूरा हिस्सा है वो आपका पौड़ी गढ़वाल लोकसभा क्षेत्र का हिस्सा है। निम्नलिखित में से कौन उत्तराखंड के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं? इनमें से बताना है कि कौन से व्यक्ति उत्तराखंड के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं। तो आसान सा प्रश्न है, सही उत्तर आपका हो जाएगा सुरजीत सिंह बरनाला। ये आपके राज्यपाल रहे हैं, मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं। बाकी सब इनमें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री रहे हैं। उत्तराखंड में वर्तमान में कुल कितने नगर निगम हैं? तो वर्तमान की बात कर रहे हैं, नगर निगमों की संख्या अब नौ हो गई है, ऑप्शन नंबर डी। उत्तराखंड राज्य के उच्च न्यायालय के प्रथम न्यायाधीश का नाम बताना है। तो प्रथम न्यायाधीश उत्तराखंड उच्च न्यायालय के अशोक अभिंद्र देसाई थे।
निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल की नियुक्ति करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति जो है भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। निम्नलिखित में से कौन उत्तराखंड के राज्यपाल नहीं रहे हैं? इनमें से बताना है राज्यपाल कौन से व्यक्ति नहीं रहे हैं, तो विजय बहुगुणा जो है राज्यपाल नहीं रहे हैं। उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल, प्रथम राज्यपाल आसान सा प्रश्न हो गया, सही उत्तर आपका हो जाएगा सुरजीत सिंह बरनाला। उत्तराखंड से लोकसभा में कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो लोकसभा से जो लोकसभा में उत्तराखंड के पांच सदस्य चुने जाते हैं, option number A. Uttarakhand Uttar Pradesh से कब पृथक हुआ? तो उत्तर प्रदेश से कब पृथक हुआ? सन 2000 में हो गया। उत्तराखंड का राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है, तो राज्यपाल एक तरह से कौन से अनुच्छेद के तहत? तो अनुच्छेद 213 के तहत राज्यपाल अध्यादेश जारी करता है, और अगर राष्ट्रपति की बात की जाए तो 123 के तहत अध्यादेश जारी करता है। वन टू थ्री और टू वन थ्री ऐसे करके ध्यान रख सकते हो। उत्तराखंड राज्य लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राज्य लोक सेवा आयोग जो हमारा है इसके प्रथम अध्यक्ष जो हैं एन पी नवानी थे। उत्तराखंड महिला आयोग का गठन किया गया। महिला आयोग का गठन उत्तराखंड में ये किया गया था आपका 2005 में। निम्नलिखित में से किस समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली प्रस्तुत की? त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली बलवंत राय मेहता समिति। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी किसे कहा जाता है? तो पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी कहा जाता है बी आर मेहता को। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्य के राज्यपाल को हर पाँच साल में एक राज्य वित्त आयोग का गठन करने का अधिकार प्राप्त है? तो राज्य वित्त आयोग का गठन राज्यपाल को अधिकार प्राप्त है कि वह हर पाँच साल में एक बार राज्य वित्त आयोग का गठन करेगा, और ये आर्टिकल है 243 आई, वित्त आयोग से संबंधित 243 आई। संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? तो पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान आपका भाग नौ में है। उत्तराखंड राज्य में लोकसभा के लिए कितनी सीटें अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित की गई हैं? तो यहाँ पर बताना है कि कितनी सीटें जो है अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित की गई है। सही उत्तर आपका हो जाएगा एक सीट जो है वो अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित की गई है लोकसभा में। में से कौन उत्तराखंड ग्राम सभा का कार्य नहीं है? उत्तराखंड में जो ग्राम सभाएं हैं उनका कार्य इनमें से कौन सा नहीं है? सही उत्तर है इसमें ग्राम पंचायत का चुनाव करवाना जो है ये ग्राम सभा का कार्य नहीं है। बाकी सभी जो हैं वार्षिक विवरण देना हो गया, सभी वर्गों के बीच एकता की वृद्धि, गांव में प्राथमिक शिक्षा और प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम, ये सब ग्राम सभा के कार्य हैं। ग्राम पंचायत का चुनाव करना जो है चुनाव आयोग का काम है, न कि ग्राम सभा का।
पंचायत के विघटन के उपरांत निम्नलिखित में से कौन सी समय अवधि नए चुनाव संपन्न कराने हेतु सही है? तो नए चुनाव संपन्न कराने हेतु छह माह के अंदर हो जाने चाहिए। जहां ग्राम सभा कई गांवों के समूह के लिए स्थापित की जाती है वहां ग्राम सभा का नाम, वहां ग्राम सभा का नाम हो जाता है आपका सबसे अधिक जनसंख्या वाले गांव के नाम पर रखा जाता है। अगर दो तीन या तीन चार गांव हैं तो जहां पर ज़्यादा जनसंख्या होगी उसके नाम पर ही ग्राम सभा का नाम रखा जाएगा। निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा एक राज्य सरकार द्वारा ग्राम पंचायतों को संगठित करने के लिए निर्देशित करता है? तो ग्राम पंचायतों के संगठन के लिए जो अनुच्छेद निर्देशित करता है वो अनुच्छेद आपका फोर्टी है, अनुच्छेद चालीस। वर्तमान में उत्तराखंड राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में राज्य महिला कुसुम कंडवाल हैं, ऑप्शन नंबर ए। ग्राम पंचायत स्तर पर सबसे अधिक प्रभावी संस्था निम्नलिखित में से कौन है? तो सबसे अधिक प्रभावी जो है इनमें से संस्था वो आपका ग्राम सभा है। उत्तराखंड में उप प्रधान का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? उप प्रधान जो हैं ये चुने जाते हैं ग्राम पंचायत के चुने हुए सदस्यों के द्वारा। विधानसभा में सदस्यता हेतु न्यूनतम उम्र सीमा बतानी है। न्यूनतम उम्र सीमा आपको पता है पच्चीस ईयर्स होती है। उत्तराखंड ग्राम पंचायत की किसी बैठक के लिए कोरम को पूरा करने हेतु कितने सदस्यों की आवश्यकता होती है? तो ग्राम पंचायत में कोरम पूरा करने के लिए जो सदस्यों की कुल संख्या का एक तिहाई होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रधान के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव का किस अधिकारी द्वारा किस अधिकारी द्वारा परीक्षण किया जाता है? तो अगर ग्राम प्रधान जो है उसके विरुद्ध कोई अविश्वास प्रस्ताव आ जाए तो उसका परीक्षण जो है जिला जो पंचायती राज अधिकारी है उसके द्वारा किया जाता है। उत्तराखंड नगर निकाय प्रणाली के लिए कौन सा कथन सही नहीं है? तो इनमें से बताना है कौन सा कथन सही नहीं है। सही उत्तर है कि मेयर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव ये नहीं लाया जा सकता है, बाकी सब इसमें सही है। नगर पालिका का प्रादेशिक क्षेत्र किसके द्वारा अधिसूचित किया जाता है? नगर पालिका का प्रादेशिक क्षेत्र अधिसूचित किया जाता है राज्यपाल के द्वारा। निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन के अंतर्गत मंत्रिपरिषद की अधिकतम संख्या कुल सदस्य संख्या का पंद्रह प्रतिशत निर्धारित की गई? ये किया गया था आपका इक्यानवेवां संविधान संशोधन के द्वारा। उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या का निर्धारण किया जाता है। उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या का निर्धारण राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है।
संसद सदस्यों और राज्य विधानमंडल सदस्यों के निर्वाचन संबंधी विवाद उच्च न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है? सही उत्तर हो जाएगा आपका ये प्रारंभिक क्षेत्राधिकार है। उच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय का दर्जा किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? अभिलेख न्यायालय का दर्जा दिया गया है अनुच्छेद 215 के तहत। निम्नलिखित में से कौन वर्तमान में उत्तराखंड की कैबिनेट में शामिल नहीं है? इनमें से कौन से व्यक्ति हैं जो कैबिनेट में शामिल नहीं हैं? अजय भट्ट जो हैं इनमें से कैबिनेट में शामिल नहीं हैं। क्षेत्र पंचायत के प्रमुख का चुनाव कौन करता है? क्षेत्र पंचायत का जो प्रमुख होता है उसका चुनाव ग्राम सभा के मतदाता करते हैं। राज्य का कार्यकारी प्रमुख, तो राज्य का कार्यकारी जो प्रमुख है वो आपका राज्यपाल हो गया। उत्तराखंड का कौन सा जिला सर्वाधिक विधानसभा सीट वाला जिला है? सबसे ज़्यादा विधानसभा सीटें हरिद्वार में हो गई। ग्राम पंचायत की सभी योजनाएं एवं बजट कहाँ से अनुमोदित होती हैं? तो कोई भी योजना हो या बजट हो वो अनु, अनुमोदित होता है आपका ग्राम सभा के द्वारा, ग्राम पंचायत की। उत्तराखंड ग्राम पंचायत के सदस्यों की संख्या का निर्धारण किस आधार पर किया जाता है? तो इनका निर्धारण किया जाता है जनसंख्या के आधार पर।